मौहमद सिराज के बारे में ये पाच बाते जो शायद आप नहीं जानते होंगे फैक नूमर फाइब मौहमद सिराज ने अपने जुनों से किस्मत की लखी रखी ची है उनके पिता हैदराबाद में एक ओटो ड्राइवर थे लेकिन अभाव में भी सिराज ने टीम इंडिया में जगह पाई फैक नूमर फोर सिराज के मामा एक कलब मैच में कप्तान थे जिसमें सिराज ने 20 रन देकर 9 विकेट लिये थे जिससे उनके मामा ने खुश होकर पहली कमाई के तौर पर 500 रुपे उन्हें दिये थे फैक नूमर फ्री गरिबी के कारण सिराज लंबे समय तक टेनिस बॉल से ही गेंदबाजी करते थे या सलसला रंजी ट्रॉफी खेलने से कुछ समय पहले तक भी चलता रहा फैक नूमर टू मुहमद सिराज ने अपने पहले रंजी सीजन में ही धमाल मचा दिया था और 9 मैचों में 41 विकेट जटक लिये थे फैक नूमर वन 2020 में औस्टेलिया दौरे से सिराज का पहला टेस्ट डेब्य हुआ था लेकिन उसी दौरान उनके पिता का निधन भी हो गया था बाप जुदिस के उन्होंने टीम के लिए खेला और उस दौरान ही एक वीडियो में रास्ट गान बजने के वक्त वे रोने लगे थे अगर आप भी इस क्लारी के फैन है तो उस वीडियो को लाइक जरूर करें